भगवान विश्व कर्मा को दिवसिल्पी भी कहा जाता है। इन्हें ब्रह्मान का सबसे बड़ा वास्तुकार भी कहते हैं। हर साल 17 सिकत तंबर को उनकी जहनती मनाई जाती है। इस बार मंगलवार के दिन भगवान विश्व कर्मा की जहनती है। इस दिन को विश्व कर्मा बगवान विश्वकर्मा की पूजा करे क्या है पूजन का आसान तरीका आईए जानते हैं काशी के जोतिसा चार पंडित संजय उपाधह से इसके बारे में पंडित संजय उपादयाय ने बताया कि मसंडरी के काम से जुड़े लोग भगवान विश्व कर्मा की पूजा कर अपना कौसल निखारते हैं आम तोर पर फैक्टरी, कारखाने और मसंडरी के काम से जुड़े इस्थल पर लोग इनकी पूजा करते हैं पंचांग के अनुसार इस बार सत्रव सितंबर को भगवान विश्व कर्मा के पूजन के लिए सुबह साथ बजकर 21 मिनट से ग्यारा बजकर 42 मिनट तक का समय सबसे सुबहैं इस मुरत में ही बगवान विश्व कर्मा की पूजा करनी चाहिए देखे ये भगवान विश्वकरमा जो है भगवान ब्रम्हा के पुत्र कहे जाते हैं ये सिल्पी ये बहुत बड़े इंजिनियर हैं बहुत बड़े शिल्पकार हैं जितने भी ग्रह निर्माड आप देख रहे हैं रोड निर्माड आप देख रहे हैं नगरका निर्माड केंद लोग आपारिक कारिगर बिजनस करते हैं कि अगर छोटे रूपे करना चाहें तो घर क्षितर करें चुटि से मुर्थी लाकर के विध्वत पुजार चुना करना तो दूर दही से उनका जोह पूजन करना चाहिए। जया विश्वात।